इससे पहले उपचुनाव नजदीक आते ही शहर के तट पर हाइड्रा जारी रहा। मोइनाबाद थाना क्षेत्र में अजीज नगर में भारी मात्रा में नकदी मिलने की घटना से तेलंगाना की राजनीति में हड़कंप मच गया है। टीआरएस के चार विधायकों को खरीदने के लिए अजीज नगर के फार्म हाउस में भारी मात्रा में धन ले जाने की सूचना पर सीपी स्टीफन रविंदर के नेतृत्व में पुलिस ने उक्त फार्म हाउस पर छापा मारा। ऐसा लगता है कि इन हमलों में 100 करोड़ की पेशकश की गई थी। हालांकि खबर है कि 15 करोड़ सीज किए गए हैं, लेकिन पुलिस ने जब्त की नकदी का आधिकारिक तौर पर खुलासा नहीं किया। सीपी स्टीफन रविंदर ने खुलासा किया कि रामचंद्र भारती, नंद कुमार और सिमयाजू विधायकों को खरीदने आए थे और उन्हें हिरासत में ले लिया गया। सीपी ने स्पष्ट किया कि टीआरएस विधायकों द्वारा दी गई सूचना पर छापा मारा गया था कि उन्हें लालच दिया जा रहा है। एक नहीं, दो नहीं, हर विधायक को 100 करोड़ की पेशकश की। अचानक पुलिस के हस्तक्षेप करने से उन्हें बड़ा झटका दिया। रामचंद्र भारती, नंदू और सिंहयाजू को मोइनाबाद में एक प्रमुख व्यक्ति के फार्म हाउस में राजनीतिक बातचीत करने के लिए भेजा गया था। एक और सनसनी बात यह है कि उस दौरान चारों विधायक वहां मौजूद थे। टीआरएस नेता अचमपेट विधायक गुव्वला बालाराजू, पिनापाका विधायक रेगा कांताराव, कोल्हापुर के विधायक बीरम हर्षवर्धन रेड्डी, तांडूर के विधायक पायलट रोहित रेड्डी मौजूद थे। भाजपा प्रदेश अध्यक्ष बंडी संजय ने इसी घटना पर कठोर टिप्पणी की। आरोप है कि सीएम केसीआर ने दिल्ली के बीचों बीच इसके लिए कहानी और पटकथा लिखी है और कहा है कि यह एक राजनीतिक ड्रामा है। बंडी संजय ने संदेह जताया कि केसीआर ने दिल्ली में इस मामले में पाए गए स्वामी जी से बात की होगी और पूरी साजिश रची होगी। विधायक बालक सुमन ने केंद्र सरकार के नेताओं और भाजपा नेताओं को चेतावनी दी कि अगर उनमें हिम्मत है और क्षमता है तो वे राज्य के लिए चार अच्छे काम करें और तेलंगाना समुदाय के अनुमोदन हासिल करें। इसके अलावा कोमटिरेड्डी राजगोपाल रेड्डी जैसे टीआरएस विधायक बिक्री योग्य माल नहीं दे, यदि उन्हें सैकड़ों करोड़ रुपए दिए जाते हैं, अनुबंध दिए जाते हैं कि पर्दा का लालच दिया जाता है। उन्हें कहा गया कि राजगोपाल रेड्डी जैसे नेताओं को अठारह हजार करोड़ रुपए के ठेके पर खरीदा जा सकता है, लेकिन तेलंगाना के साहसी कार्यकर्ता टीआरएस के विधायकों को छुआ नहीं जा सकता। खबर है कि मंत्री हरीश राव और केटीआर ने प्रगति भवन में विधायकों से भी मुलाकात की। तेलंगाना भवन के सामने पार्टी कार्यकर्ताओं ने यह कहते हुए प्रधानमंत्री की पुतला फूंका कि भाजपा के प्रमुख नेताओं ने टीआरएस के विधायकों को खरीदने की साजिश रची। उन्होंने भाजपा के खिलाफ नारेबाजी की। उधर हैदराबाद विजयवाड़ा हाईवे पर चौटुप्पल में मंत्रियों के नेतृत्व में धरना दिया गया। आंदोलन में गुंगला कमलाकर, श्रीनिवास गौड़, इंद्रकरण रेड्डी और बीबी सुभाष रेड्डी ने भाग लिया। उन्होंने कहा कि तेलंगाना के खारिज किए गए विधायकों को खरीदने की कोशिश करने वाले भाजपा की कुटिल हरकतें बुरी है।
मंत्री केटीआर ने बुधवार को नागोल फ्लाईओवर का उद्घाटन किया। बाद में उन्होंने की सामरिक सड़क विकास कार्यक्रम के तहत एक और परियोजना उपलब्ध हो गई। उन्होंने कहा कि अगले साल मार्च तक चार और प्रोजेक्ट पूरे कर लिए जाएंगे। उन्होंने कहा कि वे एलबी नगर में सड़कों का विकास कर के लिए 700 करोड़ खर्च कर रहे हैं। उन्होंने ये भी कहा कि एलबी नगर उपल क्षेत्र में 17 परियोजनाओं को हाथ में लिया गया। मंत्री केटीआर ने खुलासा किया कि हैदराबाद शहर में अब तक 32 काम पूरे हो चुके। इस बीच एक सौ तैंतालीस दशमलव अट्ठावन करोड़ रुपए की लागत से नागोल फ्लाईओवर बनाया गया। फ्लाईओवर का निर्माण 990 मीटर के लिए 6 लेन के रूप में किया गया था। यह एसआरडीपी में चालू किया गया है। सोलहवां पुल है। उप्पल एलबी नगर कॉरिडोर पर कामिनेनी और एलबी नगर चौराहों पर पुल और अंडरपास पहले ही उप-, उपलब्ध कराए जा चुके हैं। सत्तारूढ़ टीआरएस की ओर अपने अगले चुनाव के दौरान भी जारी है। हाल ही में पूर्व राज्यसभा सदस्य रापोल आनंद भास्कर में शामिल हो गए। इस मौके पर मंत्री ने आनंद भास्कर को पार्टी में शामिल होने का न्योता दिया। मंत्री केटीआर ने कहा कि केंद्र जो हथकरघा का समर्थन करने वाला है, उसमें 5% जीएसटी दुर्भावनापूर्ण तरीके से लगाया गया है। उन्होंने कहा कि केंद्र ने भले ही बुनकरों पर ध्यान न दिया हो, उन्होंने राज्य सरकार की ओर से 100 करोड़ आवंटित की 26,000 श्रमिकों को कोरोना काल में वितरित किया है। उन्होंने कहा कि सीएम केसीआर सूरत गए और हथकरघा श्रमिकों के लिए एक कार्यक्रम तैयार किया है, जिसके तहत गडवाल, नारायणपेट और सिरसिला में हथकरघा पार्क स्थापित किए गए। राज्यसभा के पूर्व सांसद रापोलू आनंद भास्कर ने बीजेपी से इस्तीफा दे दिया है। इस्तीफा पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा को भेजा गया है। रापोलू ने अपने त्याग पत्र में पार्टी के प्रति गहरा असंतोष व्यक्त किया। उन्होंने आरोप लगाया कि पिछले 4 वर्षों में पार्टी नेतृत्व ने उनकी उपेक्षा की। पत्र में उन्होंने दुख व्यक्त किया कि कई बार उनका अपमान किया गया और उन्हें नीचा दिखाया गया। उन्होंने कहा कि भले ही उन्हें राष्ट्रीय स्तर पर प्राथमिकता नहीं दी गई, लेकिन वे नीचे आते रहे। केंद्रीय मंत्री किशन रेड्डी ने आलोचना की है कि बहुजन हिताया बहुजन सुखाया का नारा बदलकर सीएम केसीआर का कुड़मा हटाया बंधु मित्र सुखाया कर दिया गया है। उन्होंने कहा कि कार्यकर्ताओं की आकांक्षाओं के अनुरूप तेलंगाना को आगे ले जाना सभी की जिम्मेदारी है। उन्होंने सर्वई पन्ना गौड़ के डाक कवर के उद्घाटन में भाग लिया। उन्होंने कहा कि पापन्ना गौड़ के इतिहास को इस पीढ़ी के सामने पेश करने की मंशा से पोस्टल कवर जारी किया गया है। उन्होंने सर्वई पापन्ना गौड़ के डाक कवर जारी करने पर प्रधानमंत्री मोदी का शुक्रिया अदा किया। सांसद लक्ष्मण ने कहा कि शासकों ने सर्वई पापन्ना गौड़ को नजरअंदाज किया, इतिहास उन्हें माफ नहीं करेगा। डबल इंजन की सरकार आई तो पापन्ना गौड़ का इतिहास पाठ्यपुस्तकों में शामिल हो जाएगा। निजामों के खिलाफ लड़ने वाले कई लोगों पर अपना इतिहास छिपाने का आरोप लगाया गया। लक्ष्मण ने कहा कि तेलंगाना तल्ली को एक परिवार ने बंधक बना लिया है। अब समस्या आ गया है कि उन्हें छुड़ाया जाए। गौड़ समाज नाराज थे कि केसीआर सरकार ध्यान नहीं दे रही थी। प्रधानमंत्री मोदी ने अपने मंत्रिमंडल में ओबीसी को उच्च प्राथमिकता दी है।
वाईएसआरटीपी अध्यक्ष वाईएस शर्मिला ने कालेश्वरम परियोजना के निर्माण में भ्रष्टाचार को देश का सबसे बड़ा घोटाला बताया है। उन्होंने कहा कि इससे 2G और कॉल स्कैम खत्म नहीं होंगे। आरोप लगाया था कि परियोजना को नया स्वरूप देने के नाम पर हजारों करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं। तेलंगाना में पदयात्रा पर निकले राहुल गांधी से कालेश्वरम परियोजना में भ्रष्टाचार का जिक्र करने की मांग की है। वाईएस शर्मिला ने इस संबंध में राहुल गांधी को पत्र लिखा है। वाईएस शर्मिला ने सवाल किया कि अन्य दलों के नेता कालेश्वरम परियोजना भ्रष्टाचार के बारे में बात क्यों नहीं कर रहे। उन्होंने कहा कि केवल वाईएसआरटीपी की कालेश्वरम परियोजना में भ्रष्टाचार की बात कर रही है। उन्होंने आलोचना की कि कांग्रेस और भाजपा मेघा कृष्णा रेड्डी के वेतनभोगी बन गए हैं। पुलिस भर्ती परीक्षा परिणाम में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए कांस्टेबल और एसएसआई उम्मीदवारों के विरोध प्रदर्शन किया। उन्होंने ओयू आर्ट्स कॉलेज में धरना दिया और मांग की कि गलत दिए गए 22 प्रश्नों में अंक जोड़े जाए। योग्यता अंक प्राप्त करने वाले उम्मीदवारों के नाम सूची में नहीं है और उन्होंने मांग की कि उनमें नाम तुरंत सूची में शामिल किए जाए। अभ्यर्थियों ने चेतावनी दी कि अन्यथा वे डीजीपी कार्यालय का घेराव करेंगे। बाद में एनएसयूआई ने एससीआई और कांस्टेबल रिजल्ट में गड़बड़ी की शिकायत डीजीपी से की। उन्होंने बताया कि कट ऑफ अंकों में हेराफेरी और गलत प्रश्नों के कारण उम्मीदवारों को बहुत नुकसान हुआ है।
जो है कांस्टेबल और एसआई के जो नोटिफिकेशन जो एग्जाम हुआ उसमें 22 क्वेश्चंस के लिए सही आंसर नहीं है और थोड़े क्वेश्चन का आंसर ही नहीं है, जिसके लिए 22 मार्क्स ऐड करने के लिए हम डीजीपी का अपॉइंटमेंट मांग के जो बच्चे हैं, जो तकलीफ में बच्चे हैं, वो तो लाखों बच्चे एग्जाम लिखे सो उनको आज तक कुछ क्लैरिटी नहीं है। थोड़े बच्चों का तो ओएमआर शीट में ना क्वालिफाइड में है ना अनक्वालिफाइड में है, उनका क्या हुआ हालत, तो बहुत सारे मिस्टेक्स है, मिस्टेक्स को रेक्टिफाई करके कल का जो पार्ट बी एग्जाम होने वाला है उसको रोक के, जो पेपर वो देने वाले उसको रोक के तुरंत इसका जो सोल्यूशन है, हर एक बच्चा जो, जो तकलीफ में है उनको क्लैरिटी देके सोल्यूशन देना बोल के हम डिमांड कर रहे हैं। लेकिन इंटेंशनली ये स्टेट गवर्नमेंट और डीजीपी वांटेडली ये जो एग्जाम सभी है जो गलत हुआ, अगर कोर्ट को गए तो बाद में ये लोग क्या बोलते हैं, ये स्टूडेंट्स कोर्ट को गए, हम नोटिफिकेशन देने वाले थे, जॉब देने वाले थे, कोर्ट को गए उसीलिए रोक दिए बोल के जाते हैं। पॉलिटिकली बिना सोच के इमीडिएटली इसको रेक्टिफाई करके हर एक बच्चे को नौकरी देना बोल के हम मांग कर रहे हैं। अगर मांग ये गवर्नमेंट इसको रिएक्ट नहीं होके इसको सोल्यूशन नहीं दिया तो आने वाले कल से जो है लाखों बच्चे, लाखों बच्चे सड़क पे, तकरीबन ये 6 लाख बच्चे जो एग्जाम लिखे सो, अगर ये 6 लाख बच्चे रोड पे आएंगे, ये स्टेट पुलिस फोर्स में सर्व करने के लिए, ये स्टेट को सर्व करने के लिए, उनका खून स्टेट के लिए बहाने के लिए पुलिस फोर्स में आने वाले थे ट्रेनिंग के लिए, वैसे बच्चों के ज़िंदगी से ये लोग खेलने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आप इससे उतर के गवर्नमेंट इस पर रिएक्ट नहीं हो के डीजीपी इसके ऊपर अगर रात तक बात नहीं करेंगे, कल से डीजीपी, सीएम, जो भी कैबिनेट में हर एक मंत्री को हम बाहर घूमने देंगे। ये सोल्यूशन आया तक हमारी लड़ाई जारी रहेगी।
पेट बशीराबाद में मल्लारेड्डी इंजीनियरिंग कॉलेज की बीटेक तृतीय वर्ष की छात्रा ने बुधवार को हॉस्टल में फांसी लगाकर आत्महत्या कर ली। छात्रा की पहचान के श्रावणी 20 वर्षीय के रूप में हुई, जो मैकेनिकल इंजीनियरिंग की छात्रा थी, जो परिसर में छात्रावासों में रह रही थी। पुलिस के अनुसार श्रावणी पिछले कुछ दिनों से काफी परेशानी थी।
अपने कमरे में साथियों के साथ ज़्यादा बातचीत किए बिना ज़्यादातर अपने कमरे में अलग सलग रहती थी। उसने अपने साथियों की अनुपस्थिति में कम कमरे में पंखे से लटक कर फांसी लगा ली। श्रावणी के दोस्तों द्वारा सतर्क किए जाने पर कॉलेज के अधिकारियों ने उसे अस्पताल ले जाया, जहां उसे मृत घोषित कर दिया गया। इस घटना के बाद कॉलेज को अवकाश घोषित कर दिया गया। छात्र संगठनों ने इस मामले की स्तरीय जांच कराने की मांग करते हुए इस बात पर भी शंका जताई कि आखिरकार कॉलेज को किन कारणों से अवकाश घोषित किया गया है। उन्होंने इस बात का भी आरोप लगाया कि कॉलेज प्रबंधन की प्रताड़ना से तंग आकर श्रावण ने आत्महत्या की है। पेट बशीराबाद पुलिस ने मामला दर्ज किया है और कहा कि हर संभव कोण से जांच की जाएगी। टीपीसीसी प्रमुख रेवंत रेड्डी ने टीआरएस और बीजेपी पर कांग्रेस पार्टी का अस्तित्व मिटाने की साजिश रचने का आरोप लगाया। उन्होंने कहा कि सर्वेक्षण बताते हैं कि अगले उपचुनाव में बीजेपी को तीसरा स्थान मिलेगा। रेवंत रेड्डी ने व्यंग्य किया कि सर्वे के नतीजे देखकर राजगोपाल रेड्डी को बुखार आ गया। राजगोपाल जो जानते थे कि भाजपा नहीं जीतेगा, ने केंद्रीय बलों को सामने लाया जो कांग्रेस कार्यकर्ताओं पर हमला कर रहे हैं। ईएसआई कांस्टेबल के रिजल्ट में गड़बड़ी का आरोप लगाते हुए अभ्यर्थियों ने हाईकोर्ट का दरवाजा खटखटाया। इन्होंने न्याय की गुहार लगाई है। याचिका में उन्होंने प्रश्न पत्र में गलत दिए गए 22 प्रश्नों में अंक जोड़ने का आदेश देने की मांग की थी। अर्ह अंक प्राप्त करने वाले अभ्यर्थियों के नाम भी सूची में नहीं है। अभ्यर्थियों ने न्यायालय से अनुरोध किया कि उनका नाम सूची में तत्काल शामिल करने का आदेश दिए जाए। दूसरी ओर एनएसयूआई ने एसएसआई और कांस्टेबल के रिजल्ट में गड़बड़ी को लेकर डीजीपी से शिकायत की है। उन्होंने बताया कि कट ऑफ अंकों में हेराफेरी और गलत प्रश्नों के कारण उम्मीदवारों को बहुत नुकसान हुआ। गलत दिए गए 22 प्रश्न में 22 अंक जोड़ने को कहा गया। शिकायत में यह उल्लेख किया गया था कि अर्ह अंक प्राप्त करने वाले एससी, एसटी और बीसी उम्मीदवारों के नाम सूची में शामिल नहीं थे। एनएसयूआई ने प्रत्येक उम्मीदवारों की अंक सूची जारी करने और अनियमितताओं की व्यापक जांच करने और कार्रवाई करने का अनुरोध किया। गोशामहल विधायक टी राजा सिंह के लिए एक चौंकाने वाला निवारक निरोध पर सलाहकार बोर्ड ने बुधवार को उनके खिलाफ लगाए गए पीडी अधिनियम को बरकरार रखा और हैदराबाद पुलिस द्वारा उन पर लगाए गए पीडी अधिनियम को रद्द करने की विधायक की याचिका को खारिज कर दिया। 29 सितंबर को राजा सिंह वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए चेरलापल्ली सेंट्रल जेल से पीडी एक्ट एडवाइजरी बोर्ड के सामने पेश हुए। निलंबित विधायक ने पीडी अधिनियम को लागू करने के खिलाफ अपनी दलीलें प्रस्तुत की। उनकी पत्नी ने भी अपने पति के खिलाफ पीडी अधिनियम को चुनौती देते हुए सी समिति के समक्ष एक लिखित काउंटर दायर किया। पीडी अधिनियम सलाहकार बोर्ड ने हैदराबाद शहर पुलिस द्वारा दायर पीडी अधिनियम को बरकरार रखा। सलाहकार बोर्ड ने निलंबित भाजपा विधायक राजा सिंह के खिलाफ दायर पीडी अधिनियम को रद्द करने की याचिका खारिज कर दी। तीन सदस्यों वाले समीक्षा बोर्ड ने राजा सिंह की पत्नी उषा बोर्ड से काउंटर प्राप्त किए। समिति ने हालांकि आदेश पारित करने के लिए मामले में को सुरक्षित रखा। 25 अगस्त को राजा सिंह को कथित रूप से ईशानिंदा और घृणास्पद बयान देने के लिए अधिनियम के तहत हिरासत में ले लिया गया। सोमाजीगुड़ा प्रेस क्लब में तेलंगाना राज्य बिजली कर्मचारी संयुक्त कार्य समिति की बैठक हुई। केंद्र सरकार के बिजली संशोधन विधेयक 2022 के खिलाफ इंस्टीट्यूशन ऑफ इंजीनियर्स ने इस महीने की 28 तारीख को खैरताबाद में होने वाले बिजली कर्मचारियों के राज्य स्तरीय सम्मेलन से संबंधित पोस्टर जारी किए हैं। उन्होंने कहा कि बिजली संशोधन बिल से किसानों और उपभोक्ताओं को काफ़ी परेशानी हो रही है। सुझाव है कि केंद्र को इस पर पुनर्विचार करना चाहिए। टीएसपीईजेएसी के संयोजक रत्नाकर राव ने कहा कि बिजली संशोधन विधेयक से किसानों और उपभोक्ताओं को भारी नुकसान होगा। तेलंगाना सरकार ने इस विधेयक को निरस्त करने के लिए विधानसभा में एक प्रस्ताव पारित किया है। मुख्यमंत्री के विरोध प्रदर्शन का समर्थन करने के लिए केसीआर को धन्यवाद दिया। उन्होंने अन्य राज्यों से इस विधेयक को निरस्त करने के लिए काम करने को कहा। उन्होंने कहा कि इस सम्मेलन में चार राज्यों के बिजली क्षेत्र के नेता भाग लेंगे। हैदराबाद के मादापुर में दीपावली के दिन सदर उत्सव जहां यादवों द्वारा मनाया जाता है, प्रतियोगिता के रूप में हल्का जुलूस निकालकर बड़ी धूमधाम से मनाया गया। दर्शकों को प्रभावित करने के लिए आकर्षक तरीके से एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा करने के लिए हल को खूबसूरती से बनाया गया था। यादवों ने ढोल की थाप और डीजे की आवाज़ पर सड़कों पर नाचकर अपनी विशिष्टता दिखाई। यादव समाज के नेताओं ने हल लाने वालों के स्वागत के लिए विशेष मंच तैयार किए, उनका स्वागत किया और उनका सम्मान किया। विभिन्न स्थानों से आए सांड इस उत्सव में विशेष आकर्षण बने। यादव समुदाय के नेताओं ने प्रशंसा की कि यादव लोग दिवाली के हर सात दिनों में सदर त्योहार मनाते हैं। उन्होंने इस बात की सराहना की कि यादव वंश एक ऐसा कबीला है जो जानवरों को पालता है और प्यार से उनका पालन पोषण करता है और डेयरी फसलों की खेती करता है। हैदराबाद शहर में सदर उत्सव शुरू हो गया है। दीपावली पर्व के अगले दिन हर बार शहर में सदर पर्व उत्सव धूमधाम से मनाया जाता है, लेकिन इस साल ग्रहण के चलते दिवाली के दूसरे दिन सदर पर्व मनाया जा रहा है। पंजा नागराजू यादव ने कहा कि वे पिछले कुछ दशकों से सदर मना रहे हैं। राहुल गांधी का भारत जोड़ो दौरा गुरुवार से तेलंगाना में फिर शुरू होगा। राहुल गांधी सुबह साढ़े छह बजे से भारत जोड़ो यात्रा जारी रखेंगे। यात्रा मक्तल से फिर शुरू होगी, जहां पदयात्रा रोकी गई थी। इसी के तहत राहुल गांधी बुधवार को ही मक्ताल पहुंचेंगे। राहुल गांधी की भारत जोड़ो पदयात्रा इसी महीने की तेईस तारीख को रायचूर से तेलंगाना में प्रवेश किया था। लेकिन राहुल गांधी, जिन्होंने एक दिन की यात्रा की, दिवाली के लिए तीन दिन का ब्रेक लिया और साथ ही खड़गे के कांग्रेस अध्यक्ष के रूप में शपथ ग्रहण समारोह भी में भी भाग लिया। वे गुरुवार सुबह से यात्रा शुरू करेंगे। मक्ताल से यात्रा की शुरुआत करने वाले राहुल गांधी सबसे पहले कन्यका परमेश्वरी मंदिर के दर्शन करेंगे। उसके बाद में पेदचेरुवु, दांडू क्रॉस, गोलापल्ली क्रॉस रोड और कचवार से चक्कर लगाते हुए यात्रा करेंगे। मेडचल में बाईसवें वार्ड टीआरएस पार्षद के पति नरेंद्र ने पड़ोसियों पर हमला कर दिया। दीपावली के दिन जब वे उसके घर के पास आतिशबाजी की जा रही थी, तब इस मुद्दे को लेकर नरेंद्र ने आपत्ति जताई। बाद में नरेंद्र अपने कुछ साथी जो नशे में धुत थे, पड़ोसी मोहन रेड्डी के घर में घुसकर मारपीट की। इस घटना का पूरा दृश्य सीसीटीवी कैमरे में रिकॉर्ड हो गया। पीड़ित विनोद मोहन रेड्डी की शिकायत के मुताबिक मेडचल पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच कर रही है। पीड़ितों ने दावा किया कि नरेंद्र अपने अनुयायियों के साथ मोहन रेड्डी के घर में घुस गया और महिलाओं पर भी हमला किया। हमले के दृश्य सीसीटीवी में रिकॉर्ड हो गया। पुलिस ने पीड़िता की शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर जांच शुरू कर दी है। नेरेडमेट पुलिस ने बुधवार को जेजे नगर स्थित एक बच्चा गृह सह अनाथालय में एक नाबालिग लड़की को धमकाने और बलात्कार करने के आरोप में एक व्यक्ति को गिरफ्तार किया। गिरफ्तार व्यक्ति मुरली कुमार, जो उसी संस्थान में अकाउंटेंट के रूप में काम करता है, पर आरोप है कि वह पिछले कुछ दिनों से परिसर में लड़कियों का यौन उत्पीड़न कर रहा था। पुलिस के अनुसार उसने कथित तौर पर पीड़िता के प्रति यौन संबंध बनाने की कोशिश की। जब उसने इसका विरोध किया तो उसने इसे धमकाया और कथित तौर पर उसके साथ दुष्कर्म किया। साथ ही किसी को नहीं बताने की धमकी भी दी। यह घटना कई दिनों बाद सामने आई जब अनाथालय की चार लड़कियों ने भाग लिया और बाद में उनके लापता होने का मामला दर्ज किया। पुलिस ने उन्हें सिकंदराबाद रेलवे स्टेशन के आसपास ट्रेस किया और उनकी काउंसलिंग की। यह तब था जब लड़कियों ने इस घटना का खुलासा किया। शिकायत के आधार पर नेरेडमेट पुलिस ने मामला दर्ज कर मुरली को गिरफ्तार कर लिया। सिकंदराबाद चिलकलगुड़ा थाना क्षेत्र के दूधाबावी बस्ती में गलती से एक गैस सिलेंडर में विस्फोट हो गया। इस घटना में एक व्यक्ति की मौत हो गई और छह अन्य घायल हो गए। गंभीर रूप से घायलों को गांधी अस्पताल में भर्ती कराया गया है और उनका इलाज चल रहा है। विस्फोट से घर की दीवार गिर गई। डिप्टी स्पीकर पद्मा राव ने घटनास्थल का निरीक्षण किया। उन्होंने आश्वासन दिया कि वे पीड़ितों को हर संभव सहायता उपलब्ध कराएंगे। इस घटना के बाद घर में आग लग गई। दमकल कर्मी तुरंत घटनास्थल पर पहुंचकर आग पर काबू पा लिया। दमकल कर्मियों ने इसे बुझा दिया। मौके पर पहुंची पुलिस व अधिकारियों ने स्थिति का जायजा लिया। हादसे के कारणों की जांच की जा रही है। उन्होंने कहा कि सरकार उनके इलाज का खर्च उठाएगी। उन्होंने आश्वासन दिया कि दुर्घटना में मारे गए नारायण स्वामी के परिवार को आर्थिक सहायता उपलब्ध कराई जाएगी। उधर हैदराबाद के कलेक्टर अमोय कुमार ने चिलकलगुड़ा में दुर्घटना स्थल का निरीक्षण किया। बाद में गांधी अस्पताल में इलाज कर रहे पीड़ितों में मुलाकात की। पुलिस ने मामला दर्ज कर लिया है और जांच कर रही है।